अब आपको चिकन और उसके साथ खास चीज है यह शल्जम की रस्पी दे रही हूं बिल्कुल इजी और आसान तरीक रसे मेरा काम है आप लोग को आसान और जल्दी खाना बनाना सिखाना तो देखिए यह आधा किलो चिकन है आधा किलो शल्जम है तेखिए इपगोने में मैं अब आपको टाली करें तैला किलो तो प्याज की कहते हैं तो यह रही है किलो जाए था इतना ही ब्राउन करना अब देखिए मैं आप ट्यूंग मैं तो मिन अच्छेज को प्राइख करोंगी जब तक इसका इसका कलर चेंज हो ज़ए हैं फिर यह भी प्रिशिका ग्रशिक् इसमें मैं क्या-क्या डालने वाली हूँ आपको दिखाए मिशाला बहुत ही मजदार ये रिस्पी है बहुत ही शानदार सा है आप बनाएं अब इसको अच्छे से मैं अब इसको मैं अच्छे से कलर चेंज होने तक इसमें प्राइब करूंगी को अब इसको अब इसमें ढाला जुदार ने टला जोड़ा है अब आप क्यागी सोप्ट हो गिया अब मैं अब इसमें डालों सबसे पहले लैसानद्रक आप लासन अद्रख डाल पिस पच्छे से 2 चिकड प्राई करूंगी अब डालें इसमें खल्दी पॉर्डर अगर या अधिस्स, अगर आप अगर या लाल मिर्च खाते है तो लाल मिर्च भॉтор डालिए अगर तीन अदर म्र Gusty या मि अदर तो में ज़स्ल चोप टनीन हुआ। अब भूआ कि अंभूद में एक स्राय होरो दिशन्या शस्चनी भी फिर शिटा कमानेhos कि मेरा गोष्ट वच्छे से मसालक साथ भुना गया अब मैं इसमें डालूंगी टमाटर अब टमाटर डाल के अच्छे से पूनोंगी अच्छे मैं थोड़ी से डालूंगी काली मिर्च आपकर लाल मिर्च ढाल रहा है तो फिर काली मिरच के टीने जाव मिर्च आप Reteding से टेस्ट से नूसार के शा estamos अब में नमक डाल दीगें अब अच्छे से मिक्स कर लोगी अब इसमें शल्जम भी डाल के सब कर दो दो एक साथ यह शल्जम है सर्दियों में शल्जम होता है यह जमीन के अंदर होता है अ कि अपके साने के सामने से completos नितर दा कहिए वहता है बहुत है अब अब इसको अच्छी तरह से बहुत है नहीं को अच्छी तरह सीढ़ी अच्छी तरह से भून दो अजिप डीब बिन पानी डाले बिलकुल फिर अच्छा से इसी पानी में तमाटर , पयास , के शलजम भी पानी छोड़ता है और अब इसो अपने जतना गिरिवी रखना है अब आप डाल दूंगी घरम मसाला अब इसको में दूदा समय स्टूबदा पनेल कि अगर आप चाहदे थोड़ा ग्रेवी करना कि अगर यह भी सूप जाएगा यह दूना आप सुप जाया यह पनेल दूना कि अगर एत धरूड़ा समय समय पनेल सावर्च्टू नवुआ है. तिना चिसकी. दीए इसका कितना अच्छा क्राइब आया, ना खुबसुरत लगए है. अब मैस में थोड़ा सा पानी डाल दूंगे गिरेवी के लिए बस बादानी डालना चिकन भी गल गया शल्जाम भी गल गया अदम शानदार सा देखिन मारे रिस्पी तयार हो गया पूरी कीचेन ने इसकी खुश्बू फैल रही है आप भी बनाए एक बार लाइक और शेयर सब्सक्राइब जरूर करें तयार हो गया मैस में धन्या पत्री डाल दिया है मैं आपको डे शॉट करके दिखाती हूं जब करने ने इसकी खुश्बू ग्तार प्रेशों चबटी शानदाव किन खाहिनमें नगया कि नाहिन को कि जहीं नहा है tonight